हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB ALP और Technician 2018 का CBT 1 का मैथ्स का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें 9 अगस्त, 10 अगस्त, 13 अगस्त का सारा शिफ्ट कंप्लीट हो चुका है। 14 अगस्त का पहला शिफ्ट भी कंप्लीट हो चुका है। आज की क्लास में 14 अगस्त का दूसरा शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे। अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखे हैं तो Playlist में जाकर के वीडियो देख सकते हैं। शुरू करते हैं, उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल है, मिश्रण में रेत और बजरी का अनुपात सात आठ है, जबकि बजरी और सीमेंट का अनुपात छः सात है। मिश्रण में रेत और सीमेंट का अनुपात क्या है? देखिए, रेत को आर ई लिखते हैं, बजरी को बी और सीमेंट को सी। रेत और बजरी का जो अनुपात है सात आठ है और बजरी और सीमेंट का अनुपात कितना है, छः सात है। ठीक है, अब सबको मर्ज कर दीजिए तो आंसर निकल जाएगा आराम से। तो कैसे करेंगे, यहाँ छः है तो यहाँ भी छः भर देंगे, यहाँ आठ है तो यहाँ भी आठ भर देंगे। इसको दो से कटा देते हैं, दो तिया छः, दो चौके आठ, दो चौके आठ। अब ऊपर नीचे गुना करके यहाँ लिखेंगे, सात तिया इक्कीस हो रहा है, ये चौबीस हो रहा है और ये अट्ठाईस हो रहा है। पूछ क्या रहा है, रेत और सीमेंट का अनुपात, यानी इन दोनों का रेशियो पूछ रहा है, तो इक्कीस अनुपात अट्ठाईस होगा। फिर सात से इसको कटाते हैं, सात तिया इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, यानी तीन अनुपात चार इस सवाल का सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं। इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर से एक टावर का उन्नयन कोण तीस डिग्री था। टावर 45 मीटर ऊंचा था और प्लेटफॉर्म तथा टावर के बीच की क्षैतिज दूरी चालीस रूट तीन मीटर थी। प्लेटफॉर्म की ऊंचाई कितनी थी? देखिए, एक प्लेटफॉर्म है इस तरह से और ये एक टावर है, ठीक है, और ये जो है ज़मीन है। कह रहा है कि प्लेटफॉर्म का शीर्ष से टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण तीस डिग्री का है, ठीक है, प्लेटफॉर्म के ऊपर से, यानी ये वाला जो कोण बन रहा है यहाँ पर, ये कितना का है, तीस डिग्री का है। तो ये समकोण है और यहाँ पर कितना होगा, ये साठ डिग्री का। ये प्लेटफॉर्म का ऊंचाई है जो कि ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक भी दोनों समांतर है, तो जो दूरी यहाँ होगा वही दूरी यहाँ भी होगा। अब देखिए, प्लेटफॉर्म और टावर के बीच का दूरी दिया हुआ चालीस रूट तीन, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का दूरी चालीस रूट तीन है। अब देखिए, तीस डिग्री के सामने एक रहता है, साठ के सामने कितना रहता है, रूट तीन रहता है, और नब्बे के सामने दो रहता है। तो यहाँ पर रूट तीन का वैल्यू चालीस रूट तीन है, तो एक का वैल्यू कितना हुआ, चालीस हुआ, इसका चालीस गुना है तो इसका भी वैल्यू कितना होगा, चालीस मीटर, ठीक है। यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का दूरी चालीस मीटर और पूरा टावर का जो ऊंचाई है कितना है, पैंतालीस मीटर, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का है पैंतालीस मीटर। तो चालीस मीटर अगर माइनस करेंगे तो बचेगा हमारे पास ये डिस्टेंस, ये कितना हो गया, माइनस करेंगे तो पाँच, तो पाँच मीटर इस सवाल का सही आंसर, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल देखते हैं।
ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह का वर्ग क्या है? ठीक है, देखिए ये एक एक का सीरीज है, इसको याद रखिए। जैसे मान लीजिए ग्यारह का जब हम स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, एक सौ इक्कीस, यानी एक से दो हुआ फिर दो से एक हुआ। उसी तरह जब एक सौ ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, एक दो तीन, यानी जितना बार एक रहेगा उतना अंक तक पहुंचेंगे। दो बार एक था तो दो तक पहुंचे, यहाँ पर तीन बार एक है तो तीन तक पहुंचेंगे, फिर वहाँ से डाउन होंगे, यानी कि तीन दो एक। अब यहाँ पर देखिए सवाल में है पाँच बार एक, तो एक दो तीन चार पाँच, फिर अब वहाँ से नीचे आना शुरू करेंगे, पाँच के बाद चार तीन दो एक, तो ये हमारा सही आंसर होगा इसका स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर बी में है ये, तो ये है। अगला सवाल देखते हैं। आठ परसेंट साधारण वार्षिक ब्याज के दर पर कोई धनराशि ढाई वर्षों में तीन सौ रुपया हो जाती है, निवेशित धनराशि क्या है? देखिए आठ परसेंट के दर से ढाई वर्ष में कितना ब्याज मिलेगा, आठ गुना टू पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा बीस परसेंट। ठीक है, ये तो ब्याज हुआ। और मूलधन कितना होता है, सौ परसेंट, कुल मिला के एक सौ बीस परसेंट। एक सौ बीस परसेंट यहाँ कितना दिया हुआ है मिश्रधन, तीन सौ, तो एक सौ बीस परसेंट का वैल्यू हो जाएगा तीन सौ रुपये। धनराशि पूछ रहा है यानी सौ परसेंट, तो सौ परसेंट यहाँ से निकाल देंगे, ये कितना हो जाएगा तीन सौ बट्टा एक सौ बीस गुना सौ, तो ये जीरो जीरो काट देते हैं, बारह से ये कट जाएगा पच्चीस बार में, पच्चीस गुना सौ दो सौ पचास, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल देखते हैं। रोशन की वर्तमान उम्र उषा की वर्तमान उम्र के डेढ़ गुने से तीन वर्ष कम है। ठीक है, बारह वर्ष पहले उषा की उम्र रोशन के उम्र के आधे से तीन वर्ष ज़्यादा थी, रोशन की वर्तमान उम्र क्या है? देखिए दो लोग हैं, रोशन और उषा। मान लेते हैं कि ये उषा पर आधारित उषा की वर्तमान उम्र के इतना है। ठीक है, तो उषा का मान लेते हैं वर्तमान उम्र जो है एक्स वर्ष है, तो रोशन का कितना होगा, डेढ़ गुना से तीन वर्ष कम है, तो ये हो जाएगा डेढ़ एक्स यानी वन पॉइंट फाइव एक्स, तीन कम है तो तीन माइनस करेंगे, ये उसका प्रेजेंट का हो गया। ठीक है, वर्तमान। अब जाना है बारह वर्ष पहले, तो बारह वर्ष पहले जाने के लिए दोनों में बारह माइनस करना पड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव माइनस बारह तीन पंद्रह। ठीक है, यहाँ पर एक्स छूट गया, और ये हो जाएगा एक्स माइनस पंद्रह बारह। ठीक है, अब देखिए बारह वर्ष पहले जब जाते हैं तो क्या होता है, उषा की उम्र रोशन की उम्र के आधे से तीन वर्ष ज़्यादा थी, यानी रोशन का उम्र का आधा में तीन जोड़ देना है, तो ये है रोशन का उम्र बारह वर्ष पहले का, इसका आधा कर देंगे और इसमें तीन जोड़ देंगे, उसके बाद क्या होगा, उषा का उम्र प्राप्त होगा, यानी ये एक्स माइनस बारह। बस सिंपल सा इसको सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा।
तो ये तीन उस तरफ भेज देते हैं, क्या हो जाएगा वन पॉइंट फाइव एक्स तो यहाँ है, माइनस पंद्रह बट्टा दो, ये तीन जब उस तरफ जाएगा तो एक्स माइनस पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। अब दो को भी यहाँ से हटा के इस तरफ ले आते हैं, गुना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो गुना एक्स, दो एक्स हो रहा है यहाँ पर डेढ़ एक्स है, तो उस तरफ एक्स वाला को भेज देते हैं, ये हो जाएगा कितना जीरो पॉइंट फाइव एक्स, और यहाँ माइनस पंद्रह है और उस तरफ से पंद्रह दूना तीस, माइनस तीस इस तरफ आएगा तो प्लस तीस हो जाएगा। तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, इनका डिफरेंस पंद्रह है, पंद्रह को जीरो पॉइंट फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा तीस, x का वैल्यू आ गया तीस। तो रोशन का वर्तमान उम्र पूछ रहा है, जो कि हम लोग क्या माने थे, ये वाला है, ठीक है, वर्तमान उम्र यही है, तो इसमें x का वैल्यू रख देंगे, क्या आ जाएगा वन पॉइंट फाइव एक्स, यानी तीस का डेढ़ गुना करना है, तीस का डेढ़ गुना पैंतालीस, उसमें माइनस तीन करना है, तो बयालीस सवा सवाल का सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखते हैं। कमर ने एक सेकेंड हैंड स्टोरियो को पुनः बिक्री के लिए छः सोलह परसेंट लाभ अर्जित किया। यदि उसने स्टोरियो को पंद्रह सौ रुपये में खरीदा था तो उसने उसे कितना में बेचा। देखिए पंद्रह सौ में खरीदा, सोलह परसेंट लाभ हुआ, तो पंद्रह सौ का पंद्रह सौ तो इसका है ही, उसमें इसको मिला है सोलह परसेंट का लाभ, तो पंद्रह सौ का सोलह परसेंट कितना हो जाएगा दो सौ चालीस, तो यह हो जाएगा सोलह सत्रह सौ चालीस, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाइथागोरस ट्रिक है। ठीक है, देखिए ट्रिपलेट डायरेक्ट पूछ दिया है, बार बार कहते हैं ट्रिपलेट आप लोग याद रखिए। तो यहाँ पर आठ पंद्रह सत्रह है इस सवाल का सही आंसर, और बाकी ट्रिपलेट जो कॉमन है यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो नोट कर लीजिए और याद कर लीजिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं। यदि युवा पुत्र दो घंटों के लिए शीघ्रता से काम करता है और एक दिन सोलह वस्तु तैयार करता है, ठीक है, उसके वृद्ध पिता धीरे धीरे आठ घंटे काम करते हैं और एक दिन में चौबीस वस्तुएं तैयार करते हैं, इनमें से कौन सा सही है। ठीक है, देखिए पुत्र की ऊर्जा अधिक है, यानी एफिशिएंसी के बारे में पूछ रहा है किसका अधिक है किसका कम है। तो हम लोग यहाँ देखिए पुत्र का कितना है दो घंटा सोलह वस्तु, पिता का आठ घंटा सोलह चौबीस वस्तु। चाहे तो पुत्र में चार से गुना करके आठ घंटा बना लीजिए, चाहे तो पिता वाला में चार से भाग करके दो घंटा बना लीजिए। तो हम पुत्र को चार से गुना करके आठ घंटा बनाते हैं, तो ये चार हो जाएगा, चार गुना दो आठ घंटा हो जाएगा। आठ घंटा में इसका वस्तु कितना होगा, उस तरफ आठ से चार से गुना करेंगे तो इस तरफ भी चार से गुना करना पड़ेगा, तो इधर हो जाएगा चौंसठ। और पिता का तो है ही आठ घंटा में कितना चौबीस। तो पुत्र ज़्यादा बना रहा है तो इसका एफिशिएंसी ज़्यादा होगा, पुत्र की ऊर्जा अधिक है, पुत्र की शक्ति अधिक है, आ, उसके बाद दोनों की शक्ति एक समान है, दोनों की ऊर्जा एक समान है, ठीक है, समान तो है ही नहीं, पुत्र की शक्ति अधिक है, ये सवाल का सही आंसर होगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं।
दिया गया ग्राफ मानव शरीर में खनिजों की मात्रा को दिखाता है, यहाँ पर दिया हुआ सब तो। उसके बाद कह रहा है कि इस आंकड़े के आधार पर मानव शरीर में दूसरे सबसे अधिक प्रतिशत और दूसरे सबसे कम प्रतिशत वाले धातु का अनुपात क्या है। देखिए दूसरा सबसे अधिक, दूसरा सबसे अधिक कौन है? सबसे अधिक तो कैल्शियम है चालीस परसेंट, उससे थोड़ा सा कम दूसरा नंबर पर है आयरन पच्चीस परसेंट, ठीक है। उसके बाद दूसरा सबसे कम, सबसे कम देखिए यहाँ पर सोडियम है आठ परसेंट, उससे उसके बाद जो सबसे कम है नौ परसेंट, यहाँ पोटेशियम। तो पच्चीस बट्टा नौ इस सवाल का सही आंसर होना चाहिए, जो कि ऑप्शन में भी नहीं है और दो अनुपात एक लिया हुआ है, ठीक है। अगर दो अनुपात एक लिया है तो यहाँ पर ये जो है तीसरा सबसे कम अगर लगाएगा तो सही होगा। ये आठ अठारह परसेंट जब हम ऊपर लेंगे और नीचे नौ परसेंट तब जाके ये आएगा दो अनुपात एक। या तो सवाल में एरर है या नहीं तो ऑप्शन में एरर है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं। एक शंकु के आधार का क्षेत्रफल चौंसठ पाई वर्ग सेंटीमीटर है, जबकि इसकी तिरछी ऊंचाई सत्रह सेंटीमीटर है। इस शंकु को ठोस गोलार्ध प्राप्त करने के लिए फिर से तैयार किया गया है। इस गोले की त्रिज्या कितनी होगी? देखिए यहाँ पर गोलार्ध है और यहाँ पर गोला है। अंग्रेजी में हम लोग देख लेते हैं स्फेयर है, ठीक है, रेडियस ऑफ स्फेयर, दोनों जगह स्फेयर है तो गोला को मानेंगे हम लोग, ये गोलार्ध गलती है, ठीक है। अब देखिए शंकु का आधार का क्षेत्रफल है चौंसठ पाई, तो आधार का क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर, जो कि है हमारे पास चौंसठ पाई। तो पाई पाई तो कट जाएगा, यहाँ से आर कितना आ गया आठ, ठीक है। एक आकार बना लेते हैं यहाँ शंकु का इस तरह से, इसका त्रिज्या कितना है आठ, और ये हाइट नहीं पता है, और तिर्यक ऊंचाई कितना है सत्रह, ये स्लैंट हाइट जो है तिर्यक ऊंचाई सत्रह सेंटीमीटर। तो आठ पंद्रह सत्रह ट्रिपलेट होता है, ये समकोण त्रिभुज बनता है शंकु में, तो ये सत्रह ये आठ है तो ये कितना होगा पंद्रह होगा, यानी कि एच इसका कितना आ गया पंद्रह। अब देखिए जब इसको पिघला के एक गोला बनाएंगे तो आयतन बराबर रहेगा, ठीक है, बस शेप बदल जाएगा। तो दोनों का आयतन बराबर कर देते हैं। शंकु का आयतन होता है one by three pi r square, यानी कि आठ का स्क्वायर करेंगे, आठ गुना आठ लिख देते हैं। उसके बाद एच, एच कितना है पंद्रह। ये हो गया हमारा शंकु का आयतन। इसको अब गोला के आयतन के बराबर कर देंगे। गोला का आयतन क्या होता है फोर बाई थ्री, इस तरह से गोला होता है गोल, इसका रेडियस पूछ रहा है। गोला का आयतन होता है four by three pi r cube, तो आर यहाँ कैपिटल लिखते हैं, फाइंड करना है, इसका क्यूब करेंगे। यहाँ देखिए पाई पाई तो कट जाएगा, नीचे वाला तीन भी कट जाएगा, उसके बाद चार से इसको दो बार में कटा देते हैं, ठीक है। तो आर का वैल्यू यहाँ से कितना आएगा, रूट में करनी तीन होगा इसका पावर, ठीक है, और आठ दो पंद्रह, तो आठ को अलग रखते हैं, पंद्रह दूना तीस अलग रखते हैं, क्योंकि आठ का घनमूल निकल जाएगा। तो आठ का घनमूल तो दो हो जाएगा, लेकिन तीस का कोई घनमूल नहीं आएगा, तो तीस को अंदर रखेंगे, करनी में तीन लगाएंगे, तो दो रूट अंदर तीस, उस पर करनी तीन। इस सवाल का सही आंसर है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है जो कि सही आंसर। अगला सवाल देखते हैं।
किसी ऊंचे टावर से 30 मीटर दूर तक एक इमारत के आधार का अवनमन कोण 30 डिग्री है, टावर की ऊंचाई कितनी है? ये टावर है और यहाँ पर इमारत होगा जिसके आधार से टावर के शीर्ष का अवनमन कोण कितना है, 30 डिग्री है। ये 90 होगा समकोण। टावर का ऊंचाई पूछ रहा है एच, ये 30 है, ये 60 होगा। रेशियो क्या होता है, एक रूट तीन का, और ये दो होता है। क्या दिया हुआ है, 30 मीटर दूर, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का दूरी है 30 मीटर। ठीक है, अब आराम से निकल जाएगा। रूट तीन का वैल्यू 30 है, इसी का वैल्यू ये है, तो रूट तीन का वैल्यू 30 है तो एक का कितना आ जाएगा, तीस बट्टा रूट तीन, और निकालना है कितना, एक यूनिट का, तो इसी को सिंप्लीफाई करेंगे आंसर आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, देखिए परिमेयकरण कर दीजिए, रूट तीन से ऊपर नीचा गुना कर दीजिए, ये ये दोनों मिलके तीन हो जाएगा, जो उसको काट देगा दस बार में, दस रूट तीन इस सवाल का सही आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल देखिए, पहली सौ प्राकृतिक संख्या का औसत क्या है? सिंपल सा है, सूत्र क्या होता है, एन प्लस वन बट्टा दो। कितना पूछ रहा है, सौ संख्या है तो सौ एन का वैल्यू हो जाएगा सौ प्लस वन बट्टा टू, ये हो जाएगा पचास दशमलव पाँच। और बाकी जो पूछेगा जैसे average of first n even number, यानी कि सम संख्या, प्रथम एन सम संख्या का डायरेक्ट एन प्लस वन कर देना। अगर मान लीजिए यहाँ सौ सम संख्या पूछता तो क्या हो जाता, एक सौ एक, इस सवाल का सही आंसर हो जाता। अगर प्रथम सौ विषम संख्या पूछता, ठीक है, ऑड नंबर का, तो वो सौ ही आंसर हो जाता। तीनों फॉर्मूला याद रखिए, आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अगला सवाल देखो, राघव द्वारा बारह परीक्षाओं में प्राप्तांक प्राप्त औसत अंक चौबीस है। जुबेदा ने अब तक तेईस औसत अंक प्राप्त किए, लेकिन उसने केवल नौ परीक्षाएं दी है। ठीक है, राघव बारह दिया है, जुबेद ने कितना दिया है, नौ। यदि प्रत्येक परीक्षा में तीस में से अंक दिए जाते हैं, यानी फुल मार्क्स कितना है, तीस है, तो जुबेदा को शेष तीन परीक्षाओं में से किसी एक में कम से कम कितने अंक जरूर प्राप्त करने होंगे ताकि वह राघव के प्रदर्शन का मुकाबला करने का मौका पा सके। देखिए दो लोग हैं, राघव और जुबेद। राघव को आर लिखें, जुबेद को जे। राघव दिया है बारह परीक्षा और इसका औसत है चौबीस, और जुबेद दिया है नौ परीक्षा, इसका औसत है अभी तक में तेईस। ठीक है, पहले इसको बेसिक से गुना करके समझाते हैं, फिर इसका शॉर्टकट बता देंगे। देखिए राघव का जो टोटल नंबर हो रहा है कितना हो रहा है गुना करके, बारह चौके अड़तालीस बचा चार, बारह दूना चौबीस चार अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी। जुबेद का कितना हो रहा है, तेईस नमा दो सौ सात।
कितना कम है? इक्यासी का कमी है, इक्यासी का ही डिफरेंस है। अब जुबैद को इक्यासी अंक चाहिए राघव का बराबरी करने के लिए, लेकिन जुबैद के पास अभी तीन ही पेपर है। कितने पेपर है? तीन। मान लेते हैं कि दो पेपर में उन्होंने तीस और तीस फुल मार्क्स प्राप्त कर लिया, साठ अंक तो प्राप्त कर लेगा, लेकिन चाहिए कितना? इक्यासी। तो तीसरा जो पेपर होगा, थर्ड पेपर, उसमें कितना प्राप्त करना होगा उसको? साठ प्राप्त कर चुका है, इक्यासी चाहिए तो इक्कीस इसको और चाहिए, यानी तीसरा पेपर में कम से कम इसको इक्कीस लाना ही होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही आंसर है। ठीक है, अगर यहाँ गुना से बचना चाहते हैं तो सिंपल सा है, यहाँ पर बारह है, यहाँ पर नौ है, तो नौ का एवरेज तेईस है, लेकिन यहाँ चौबीस बनाना तो इसको नौ नंबर और चाहिए। ठीक है, नौ नंबर और चाहिए, लेकिन साथ में इसको तीन पेपर और चाहिए, तो चौबीस एवरेज होगा तीन पेपर का, तो चौबीस या बहत्तर और चाहिए, तो बहत्तर नौ इक्यासी चाहिए। यही डिफरेंस जो गुना करके निकाले हैं वो हम लोग डायरेक्ट इस तरह से सोच के लॉजिक से निकाल सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं। ये डेटा दिया हुआ है जनवरी फरवरी से जून तक। कह रहा है दिया गया ग्राफ एक्स आर में वर्ष 2017 में छः महीनों का बाइक पंजीकरण और कुल वाहनों को दर्शाता है। ठीक है, नोट है, पहली संख्या बाइक भूरा, यानी कि ये जो ग्रे कलर है ये बाइक का संख्या है, और दूसरी संख्या जो है कुल वाहनों का, ये ब्लैक वाला काला वाला कुल वाहन है। तो पूछ रहा दिए गए डेटा के आधार पर मार्च 2017 में बाइक के अतिरिक्त पंजीकृत वाहनों की संख्या क्या है। ये मार्च को देखना है, ठीक है, सब 2017 का ही डाटा है, जनवरी फरवरी मार्च ये वाला देखना है। तो टोटल वाहन है 25, जिसमें मोटरसाइकिल कितना है 15, तो 25 में 15 माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा 10। ठीक है, तो 10, तो एक यूनिट जो है हज़ार में दर्शाता है, तो 10 है तो कितना हो जाएगा 10 गुना हज़ार दस हज़ार। तो ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं, इन तीनों का एचसीएफ निकालना, ऑप्शन में जो सबसे बड़ी संख्या है इन तीनों को काट देगा वही आंसर होगा। सबसे बड़ी अठारह है जो कि तीनों को काट रहा है, तो यही इसका सही आंसर। अगला सवाल देखते हैं, अर्जुन और अनुराग एक कार्य को क्रमशः छः और सात दिन में पूरा कर सकते हैं। अर्जुन है और अनुराग है, ये काम को छः दिन में कर सकता है और ये सात दिन में। ये टाइम का अनुपात है, जब टाइम का अनुपात दिया रहे तो इसका जो एफिशिएंसी का अनुपात है जस्ट उल्टा हो जाएगा, यानी कि सात अनुपात छः हो जाएगा। और इसको जब ये दोनों मिलकर कार्य करते हैं तो कुल सात सौ अस्सी रुपया कमाते हैं, तो अर्जुन को कितना मिलेगा ये पूछ रहा है। तो रुपया जो मिलता है वो हमेशा कार्य क्षमता के अनुपात में बांटा जाता है, ठीक है, एफिशिएंसी के रेशियो में। तो कार्य क्षमता का अनुपात तो ये है सात छः, कुल मिला के तेरह यूनिट हो रहा है, लेकिन रुपया कितना मिला है इसको सात सौ अस्सी, कितना गुना है साठ गुना है। ठीक है, तो अर्जुन के बारे में पूछ रहा है, अर्जुन का कितना है सात, सात का वैल्यू कितना होगा सात गुना साठ, सात छः के बयालीस, चार सौ बीस इस सवाल का सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं, एबीसी मिलकर किसी कार्य को दस दिनों में समाप्त कर देते हैं।
ठीक है, ए बी सी तीनों मिलकर दस दिन में करते हैं। ए बी मिलकर बारह दिन में समाप्त करते हैं, ए बी मिलकर बारह दिन में, जबकि बी सी एक साथ मिलकर इसी काम को बीस दिन में पूरा करते हैं। बी सी इसको बीस दिन में पूरा करते हैं। तो बी अकेला इस काम को कितना दिन में करेगा यही पूछ रहा है। तो एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, इसका एफिशिएंसी कितना आएगा दस छः के साठ, छः आ गया, इसका पाँच आ गया, इसका तीन आ गया। तो बी का निकालना है। देखिए इन दोनों में, इन दोनों का अगर जोड़ देंगे तो बी दो बार काउंट होगा, इन दोनों को जोड़ के पहला वाला घटा देंगे तो बी का एफिशिएंसी आ जाएगा, ठीक है। नहीं तो ऐसे कर सकते हैं, ए बी सी में ए बी घटा लीजिए, उसके बाद सी का बचेगा, बी सी में सी का घटा लीजिए। तो हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं, आठ हो रहा है, आठ में छः माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा दो। तो दो यूनिट के हिसाब से साठ यूनिट काम करने में कितना टाइम लगेगा, तीस दिन। डिवाइड करेंगे तो तीस आएगा। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। एक प्राकृतिक संख्याओं को जब चार पाँच छः सात से विभाजित किया जाता है तो प्रत्येक दशा में तीन शेष बचता है, तो ऐसी सबसे छोटी संख्या क्या होगी? तो ये जो होता है सबसे छोटी संख्या, वो हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे नंबर का, ठीक है, एलसीएम ऑफ नंबर प्लस जो रिमाइंडर बचता है वो इसमें जोड़ देंगे, तीन बच रहा है तो यही इसका फॉर्मूला होता है निकालने का, याद रखिए। तो हम लोग चार पाँच छः सात का एलसीएम निकालते हैं, कितना आ जाएगा, चार पाँच छः का तो साठ आ जाएगा, साठ गुना सात करेंगे तो चार सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। चार सौ बीस में तीन जोड़ेंगे ये आ जाएगा चार सौ तेईस, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं। राही ने किसी बैंक में छः सौ की धनराशि को जमा कराया जिस पर उसे आठ परसेंट प्रति वर्ष का साधारण ब्याज प्राप्त होना है। यदि राही ने पाँच वर्षों तक बैंक में धनराशि को रखा तो उसे ब्याज के रूप में कितनी राशि प्राप्त होगी? देखिए आठ परसेंट के दर से पाँच वर्ष में कितना ब्याज मिलेगा, चालीस परसेंट, तो छः सौ का चालीस परसेंट कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस, ठीक है। जीरो जीरो कटाएंगे, चालीस गुना छः दो सौ चालीस, ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। तपन, रवि और त्रिषा ने एक केक को आपस में बांटा। तपन ने तपन के पास इसका एक बट्टा चार भाग था, त्रिषा के पास इसका दो बट्टा तीन भाग और शेष रवि के पास था। रवि के पास केक का कितना भाग था? सिंपल सा पूरा केक एक है, उसमें से जो जिसको गया है वो माइनस कर देंगे, एक बट्टा चार फिर दो बट्टा तीन, ठीक है। तो इसको निकालेंगे तो वही आंसर आएगा। तो एलसीएम लेके थोड़ा करना पड़ेगा, नहीं तो इन दोनों का जो हर है चार और तीन कितना हो रहा है बारह, इन दोनों का एलसीएम कितना हो रहा है बारह। तो मान लेते हैं कि केक जो है हमारा वो बारह यूनिट का, तो तपन को कितना मिलेगा, तपन को मिल जाएगा बारह का एक बट्टे चार जो कि होता है तीन। उसके बाद किसको मिला है, रवि को, नहीं त्रिषा को, ठीक है, त्रिषा को मिला है बारह का दो बट्टा तीन, ये हो जाएगा चार दूना आठ यूनिट। टोटल केक बारह है जिसमें तपन और त्रिषा को कुल मिला के ग्यारह यूनिट बढ़ चुका है, तो बचा है कितना, इसमें माइनस करेंगे तो एक यूनिट बचा है। एक यूनिट बचा है केक जो रवि को मिला है, लेकिन टोटल केक कितना है बारह, तो एक बारह का कितना हिस्सा है एक बट्टे बारह, यही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं।
पाइप ए और सी किसी खाली टैंक को क्रमशः बत्तीस और अड़तालीस में भर सकते हैं। ए है, सी है। ए बत्तीस घंटा में और सी जो है अड़तालीस घंटा में भर सकता है, जबकि बी भरे हुए पाइप को चौबीस घंटा में खाली कर सकता है। ठीक है, देखिए इन तीनों का एलसीएम छियानवे आ रहा है। इसका एफिशिएंसी बत्तीस तिया छियानवे, अड़तालीस दूना छियानवे और चौबीस चौके छियानवे। ये माइनस में लिखेंगे क्योंकि ये खाली करने वाला है। यदि तीनों पाइप को इकट्ठा खोल दिया जाए तो टैंक का दो बट्टा तीन भरने में कितने घंटे लगेंगे। देखिए टैंक है छियानवे यूनिट का, दो बट्टा तीन ही भरना है, तो इसका दो बट्टा तीन हम लोग पहले निकाल लेते हैं। तीन से कटाएंगे बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ होता है। अब चौंसठ को तीनों मिल के भरेगा, कितना भराएगा एक बार में, टोटल भरेगा तीन दो पाँच, पाँच में से चार खाली कर देगा तो एक यूनिट हुआ। ठीक है, तो एक यूनिट के हिसाब से इसको टाइम कितना लग जाएगा, चौंसठ घंटा। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। राम के पिता की उम्र राम के उम्र की दोगुनी है। आठ वर्ष पहले राम के पिता की उम्र राम के उम्र का ढाई गुनी थी। राम की वर्तमान उम्र क्या है। देखिए यहाँ पर राम है और उसका फादर है, एफ लिखते हैं। राम का पिता की उम्र जो राम का दोगुनी है। अगर राम एक यूनिट का है तो राम कितना है, ये उसका पिताजी दो यूनिट का है। ये अभी का रेशियो है वर्तमान। अब आठ वर्ष पहले चलेंगे, उसका जो उस समय था राम का पिता राम से ढाई गुना था। ठीक है, ढाई गुना मतलब पाँच बट्टा दो, यानी जब राम दो साल का था उस समय तो राम का पिताजी कितना का था, पाँच साल का। ठीक है, और ये जो गैप है वो हम लोग नीचे लिखते हैं हमेशा, आठ आठ साल का गैप है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके अंतर लेते हैं, पाँच एक का पाँच, दो दूना चार, एक यूनिट का डिफरेंस आ रहा है। यहाँ पर यहाँ देखिए दोनों का अंतर है, दोनों जगह जब सेम संख्या रहे तो इसका अंतर में गुना करेंगे। यहाँ दो तीन पाँच में से दो गया तीन का अंतर है, तीन अट्ठा चौबीस। ठीक है, नहीं तो इस तरह से कर सकते हैं, आठ पंचे चालीस, आठ दूना सोलह, सोलह और चालीस का अंतर कितना आ रहा है, चौबीस आ रहा है। एक यूनिट का वैल्यू चौबीस है। राम का वर्तमान वो पूछ पूछ रहा है, वर्तमान कितना है, एक यूनिट ही है जो कि निकाल चुके हैं। तो चौबीस साल इस सवाल का सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं। इनमें से किस संख्या का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या है। ठीक है, देखिए ये किसका वर्गमूल है, वर्ग है तिरसठ का, ये तिरसठ का स्क्वायर है। ये दो किसी संख्या का स्क्वायर नहीं है। ठीक है, पैंसठ सौ इकसठ ये इक्यासी का वर्गमूल होता है, लेकिन यहाँ पैंसठ सौ साठ है तो इसका वर्गमूल नहीं आएगा, यही अपरिमेय है। इसका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पचहत्तर। ठीक है, ये पचहत्तर का स्क्वायर है और ये फोर्टी टू का है, तो जिसका वर्गमूल नहीं आएगा वही अपरिमेय हम लोग लगाएंगे। तो ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं। तो ये लास्ट सवाल था। ठीक है, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक करिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।